आप अप राधी हो अभी दसकत करेंगे कि नहीं यह बताईगे। इंजर को कानून का पाट पड़ा रहा है। फॉरेस्ट गाट साफ शब्दों में चेतामनी दे रहा है कि वो इन अफसरों की वर्दी उतरवा लेगा क्योंकि इन लोगों ने प्रदिबंदित सीजन में बांस कटवाने का जुर्म किया है। इंजर करेंगे। आप अपराधी हो अभी दसकत करेंगे कि नहीं यह बताइए। यहाँ कोई सहाब अब नहीं हो नहीं से चल रहा हूं मैंचल। कोई अपराधी हो अब मौके पेंगे। बात मत करो मिता। अपराधी हो तो पहीं अपराधी हो ने बात करना नहीं करो ने करना। पाइचत। जाज को नाउंक काम हैं। मैं जब कारव़ी कर रहा हूं, मेरा फिल्द है रिजर अपरेश है, यह पत्ता नहीं सकता। मैं तो आप भॉस में रहिए। जली एदसकत करें। कुछ भॉस में इंगर हो फिल्टा शावागा पिज़ी मैं समझे रहा है। में ठीष बढ़नादाए? तो दुराम कुमार को भॉस में पता है। कहा रहा है रहा है? समझे रहा है रहा है। जकन पर दुसकत करेंख दुद्द नहीं लाता है। बीट गाड की कारवाई से वन विभाग में हटकम मचा हुआ है बताय जा रहा है 16 जुलाई को इस इलाके में मजदूरों से बांस की कटाई कराई गई थी जब गाड मौके पर पहुँचा तो उसने मजदूरों से इसके बारे में पूचताच की मजदूरों ने जब बताया कि अधिकारियों के कहने पर ही उन्हों ने ऐसा किया तो बीट गाड नाराज हो गया और अपने ही अधिकारियों के खलाव कारवाई कर दी इस मामले में बांस काटने में इस्तेमाल की गई कुलहारी को भी बीट गाड ने जबत कर लिया है और आगे की कारवाई के लिए अपने अधिकारियों के पास रिपोर्ट बना कर भेज दिया है कोरबा से गेनलाल शुकला की रिपोर्ट, MP तक